बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, आज 25 November 2023 को Class 12 का इतिहास का weekly test लिया गया और इतिहास के कौन से प्रश्न पूछे गए थे, सब्जेक्टिव प्रश्न कौन सा था, ऑब्जेक्टिव प्रश्न कौन से थे, उसका सही उत्तर क्या था, हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करेंगे, अपने अपने दोस्तों को जल्दी से शेयर कर दीजिए। चलिए बच्चे स्टार्ट करते हैं आज के उत्तर। तो पहला प्रश्न पूछा गया था, पहाड़िया लोग कौन थे? चार विकल्प दिए गए थे। देखिए मैंने यहाँ से विकल्पों को हटा दिया, सीधा उत्तर को लिखा है। इसका सही विकल्प था शिफ्टिंग कल्टीवेटर। पहाड़िया लोग शिफ्टिंग कल्टीवेटर थे। ठीक है, दूसरा प्रश्न पूछा गया था, सिंधु मांझी कौन थे? यहाँ पे सही उत्तर था संथाल विद्रोह के नेता। संथाल विद्रोह के नेता सिंधु मांझी थे। दामिन एक कोह का गठन किसके लिए किया गया था? सही विकल्प है संथाल। यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन था, अंग्रेज के लिए, संथाल के लिए, तो सही विकल्प यहाँ पे संथाल था। अगला प्रश्न है, <clears throat> बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त किसने, शुरुआत किसने की? अस्थायी बंदोबस्त आप सभी का सब्जेक्टिव प्रश्न भी पूछा गया था, अस्थायी बंदोबस्त क्या था, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। यहाँ पे सही विकल्प था कॉर्नवालिस। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत कॉर्नवालिस ने की थी। तालुकदार का तात्पर्य क्या था? तो यहाँ सही विकल्प था जो क्षेत्रीय इकाई रखता है उसे तालुकदार कहते थे। छठा प्रश्न था, पांचवी रिपोर्ट ब्रिटिश संसद में कब पेश की गई? पांचवी रिपोर्ट क्या थी, इसके बारे में आप सभी को सब्जेक्टिव प्रश्न में पूछा गया था, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो यहाँ पे सही विकल्प था 1813 एडी। <clears throat> बॉम्बे डेक्कन में कौन सी राजस्व प्रणाली शुरू की गई थी? यहाँ पे सही विकल्प था रैयतवाड़ी। ठीक है, रैयतवाड़ी प्रणाली शुरू की गई थी। आठवां प्रश्न है, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त कब लागू किया गया था? तो सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी को यह लागू किया गया था। संथालों का विद्रोह कब आरंभ हुआ? 1855 ईस्वी में संथालों का विद्रोह आरंभ हुआ था। दक्कन का विद्रोह कब हुआ था? तो 1875 ईस्वी में। ये था आप सभी का ऑब्जेक्टिव प्रश्न। ठीक है बच्चा, आप लोगों को यहाँ तक कौन-कौन से सही हुए, ऑब्जेक्टिव में कितना सही हुआ आप सभी यहाँ पे कमेंट करेंगे। ऑब्जेक्टिव के 10 प्रश्नों में से आपके कितने आए आपको यहाँ से जल्दी से कमेंट करना है। प्यारे बच्चों, आप लोगों ने अभी तक भारतवर्ष Classes के लिए सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ बच्चा सब्सक्राइब जरूर कीजिए। यहाँ पे आप सभी को Class 12 के सभी सब्जेक्ट से related important MCQ questions, objective, subjective सभी प्रकार के प्रश्न उत्तर मिलते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ग्यारहवां प्रश्न, अब यहाँ से आप सभी को सब्जेक्टिव पूछा गया था।
सब्जेक्टिव में पहला था अस्थाई बंदोबस्त क्या था, तो यहाँ पे आप सभी को लिखना है अस्थाई बंदोबस्त के तहत जमींदारों को भूमि का अस्थाई मालिक बना दिया गया। ठीक है, इसके तहत वसूले गए कुल रकम का दस बट्टे ग्यारह भाग कंपनी को देते थे और शेष भाग स्वयं रखते थे। यहाँ पे क्या हुआ कि किसान और कंपनी के बीच मध्यस्थ यहाँ पे करने जमींदार आ गए। जमींदार किसानों से कर लेते थे और कंपनी को देते थे, ये अपने अनुसार लेते थे। जैसे लिख रखा है कि कुल रकम का दस बट्टे ग्यारह भाग कंपनी को देते थे और एक बट्टा ग्यारह भाग स्वयं भी रखते थे। इस तरह वे क्या हुए, भूमि के स्थायी मालिक बन गए थे। बारहवां प्रश्न है रैयतवाड़ी, यहाँ पे विकल्प यहाँ पे अच्छे से कर लेंगे, रैयतवाड़ी प्रणाली क्या था। इसके उत्तर आपको लिखना था रैयतवाड़ी व्यवस्था का जनक थॉमस मुनरो था। इसने 1820 ईस्वी में मद्रास तथा 1825 ईस्वी में बम्बई में लागू किया था। इस व्यवस्था में किसान और अंग्रेज के बीच जमींदारों के राजस्व वसूली के अधिकार को खत्म कर दिया गया। अभी हमने देखा स्थायी बंदोबस्त में क्या होता था, इन दोनों के मध्य जमींदार होता था, लेकिन अब क्या हुआ कि जमींदार यहाँ से हट गया, अब कंपनी किसानों से सीधा कर की वसूली करती थी। ठीक है, अब कंपनी सीधा कर किसानों से कर लेती थी, बस इतना ही लिखना था। पांचवी रिपोर्ट क्या थी, तो यहाँ पे आप सभी को लिखना है, पांचवी रिपोर्ट 1813 ईस्वी में ब्रिटिश संसद में पेश की गई थी। यह उन रिपोर्ट में से पांचवी रिपोर्ट थी जो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन तथा क्रियाकलापों के विषय में तैयार की गई थी। इस रिपोर्ट में 1002 पृष्ठ थे। इसके 800 800 से अधिक पृष्ठ परिशिष्ट के थे, जिनमें जमींदारों और रैयतों की अर्जियां, भिन्न भिन्न जिलों के कलेक्टरों की रिपोर्ट, राजस्व विवरणियों से संबंधित सांख्यिकीय तालिकाएं और अधिकारियों द्वारा बंगाल और मद्रास के राजस्व तथा न्यायिक प्रशासन पर लिखित टिप्पणियां शामिल थी। इतना आपको लिखना था। फिर अगला प्रश्न था, संथालों ने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध विद्रोह क्यों किया? तो इसमें लिखना है, संथाल को यह समझ आने लगा था, संथालों यहाँ पे होगा, संथालों को यह समझ आने लगा था कि उन्होंने जिस जमीन पर खेती शुरू की थी वह उनके हाथों से निकली जा रही है। संथाल जिस जमीन को साफ करके खेती शुरुआत की थी, सरकार उस पर भारी कर लगा रही थी। साहूकार लोग ऊंची दर पर ब्याज लगा रहे थे और कर्ज अदा ना किए जाने पर सूरत में जमीन पर ही कर्जा कर रहे थे और जमींदार लोग दामिन इलाके में अपना नियंत्रण का दावा कर रहे थे। इस कारण उन्होंने क्या किया, विद्रोह कर दिया।
ये दो प्रश्न आप सभी को खुद से बनाना था। जमींदारों ने अपनी जमींदारी पर नियंत्रण कैसे बनाए रखा और साहूकार के विद्रोह, साहूकार के विरुद्ध दक्कन के रियायतों को गुस्सा के कारण क्या था। ये दोनों प्रश्न आप सभी को स्वयं से बनाना था और थोड़ी सी लंबी वीडियो हो जाएगी, नहीं तो मैं इनका भी उत्तर दे देता। ठीक है बच्चा, तो यह था आपका आज का उत्तर। Thank you.